bina bhukh bina sabji के चार चार रोटियां खा जाएंगे अगर आप इस तरीके से एक बार ये bharwa mirchi fry बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी ये मिर्च फ्राई बनकर तैयार होती है और सबसे ख़ास बात है पाँच से दस मिनट में आप इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। जब भी आपके पास टाइम नहीं हो सब्ज़ी बनाने का तो आप इसको ज़रूर से बनाकर देखिएगा। तो इसको बनाना कैसे वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर हमें हरी मिर्च ले लेना है, आप ध्यान रखिएगा हल्की फीकी वाली मिर्च लीजिएगा और थोड़ी सी मोटी वाली मिर्च ले लेना है। उसके बाद इनको धोकर अच्छे से साफ़ कर लेंगे। उसके बाद अगर मिर्च तीखी है ना तो इस तरह से बीज इसका निकाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कट लगाया और सारा का सारा बीज निकाल कर यहाँ पर मिर्च को रेडी कर लिया है। अब इसके लिए हम मसाला बनाएंगे। तो एक पैन में मैंने एक चम्मच राई डाली, आधा चम्मच ज़ीरा डाला, एक चम्मच सौंफ डाल दी है, साथ ही में मैं डालूंगी दो चम्मच खड़ा धनिया। इससे क्या होता है, जो bharwa mirchi है ना इतनी अमेजिंग लगती है, इतना अच्छा ये मसाला बनकर तैयार होता है। सारी चीज़ों को हमें एक मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेना है, इससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे, नहीं तो राई कड़वी लगने लग जाएगी। एक मिनट जब हो गया है इसमें से हल्की सी खुशबू आने लग गई थी। और एक और बात का ध्यान रखना है कि फ्लेम को मीडियम रखना है। उसके बाद यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया बेसन। तो मैंने आधा कटोरी, लगभग एक छोटी कटोरी है, तो अगर आप बड़ी कटोरी से ले रहे हैं तो आधा कटोरी बेसन यहाँ पर मैंने डाल दिया है। अब बेसन के साथ इन मसाले को हमें दो मिनट तक और भूनना है। साथ ही मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी को भी ऐड कर दिया था, उससे क्या होता है कलर बढ़िया आ जाता है। तो बस इसको हमें लगातार चलाते हुए भूनना है और यहाँ पर फ्लेम को आप मीडियम ही रखिएगा, नहीं तो ये बहुत जल्दी से जल सकता है। साथ ही मैंने तीन चार काली मिर्च डाल दी। मसाला बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। अब इसको खुशबू आने तक और हल्का सा कलर चेंज होने तक हमें इसको भून लेना है। दो मिनट के बाद यहाँ पर अच्छी सी खुशबू आने लग गई थी बेसन की और हल्का सा कलर चेंज हो गया था। तो मैंने इसको डाला एक मिक्सर जार में और इसको पीस लेना है हल्का सा ठंडा करके, अच्छे से पीस लेना है, इसको दरदरा नहीं रखना है। एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से मसाले। तो मैंने आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच अमचूर पाउडर, थोड़ा सा नींबू का रस भी मैंने इसको डाल दिया था इसमें। और उसके बाद यहाँ पर एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। हमें क्या करना है, इस मसाले को एक तो टेस्टी बनाना है, साथ ही साथ इसको भुरभुरा नहीं करना है। अगर ये ऐसा ड्राई रहेगा तो ये जब हम मिर्च को फ्राई करेंगे ना तो ये बिखर जाएगा, तो हमें थोड़ा सा गीला रखना है। तो सबको अच्छे से मिक्स कर लिया था मैंने मसाले को। उसके बाद यहाँ पर लेना है हमें मिर्च, और मिर्च में अच्छे से दबा दबा कर जितना भर सकता है उतना हमें मसाला अच्छे से भरना है। बट आपको ध्यान रखना है कि आप अंगूठे से दबाते जाइएगा, नहीं तो जब आप इन मिर्च को अच्छे से तलेंगे ना तो क्या होगा कि वो मसाला बिखर जाएगा। तो बस अच्छे से हमें इनको दबाते हुए इसी तरीके से मैं सारी की सारी मिर्च को भर लूँगी। तो बहुत आसान है इसको बनाना, आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और टेस्टी इतनी लगती है ना कि आप जानबूझकर सब्ज़ी नहीं बनाएंगे। तो बस अब हमें इनको फ्राई करना है। तो आप ये तरीका ज़रूर से देखिएगा, अगर इस तरीके से आप फ्राई करेंगे तो ना मिर्ची एकदम परफेक्ट फ्राई होगी, मसाला जलेगा नहीं, मिर्ची कहीं से भी नहीं जलेगी और टेस्टी भी बहुत लगेगी। तो पैन में मैंने दो चम्मच ऑयल गरम करा, बहुत थोड़ी सी राई, ज़ीरा और यहाँ पर हल्की सी मेथी डाल दी, बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आएगा इससे मिर्च में। यहाँ पर अच्छे से राई क्रैकल होने लग गई है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, एक एक करके सारी मिर्च को डाल दूँगी। फ्लेम एकदम लो और ढक करके दो मिनट तक इसको भुनने देंगे। उससे क्या होगा, मॉइस्चर के कारण, भाप के कारण सारे जो हमने मसाला भर कर रखा है वो उसमें नमी आ जाएगी और बिल्कुल भी नहीं बिखरेगा। मिर्च देखिए हल्की हल्की सी सॉफ्ट होने लग गई है, हमें मिर्च को जलाना नहीं है। जैसे ये बिल्कुल आराम से इसको उलट देंगे और उसके बाद ढककर फिर दो मिनट पकाएंगे। दो मिनट के बाद देखिए मिर्च अच्छे से एक तरफ से पक गई है, सॉफ्ट हो गई है, तो बस इसको पलट देना है। फिर से हमें ढकना है और ढककर दो मिनट पकाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे दोनों तरफ से मिर्च बढ़िया से हो गई है सॉफ्ट और बहुत अच्छे से पक गई है। मसाला भी आप देख सकते हैं अंदर ही फिलिंग भरी हुई है, बाहर बिल्कुल भी नहीं बिखर रहा है। तो बस यहाँ पर अच्छे से हमारी मिर्च तल गई है, बट अभी काम पूरा नहीं हुआ है। अभी हम इसमें थोड़े से मसाले और ऐड करेंगे। फिलिंग तो एकदम चटपटी मज़ेदार है ही, ऊपर से भी इसको थोड़ा सा चटपटा बना देते हैं। हल्की सी हल्दी मैंने स्प्रिंकल कर दी कलर के लिए, थोड़ा सा यहाँ पे धनिया डाला, थोड़ा सा अमचूर पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल करके सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आप देखिए मिर्च को देखने में कितनी टेम्पटिंग लग रही है ना। आप रोटी के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी मज़ेदार चटपटी ये मिर्च फ्राई बनकर तैयार होती है।
बस हमारी मिर्च बनकर के तैयार हो गई है, इसको प्लेटिंग कर ली है। आप इसको ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी इंस्टेंट ये भरमा मिर्च फ्राई बनकर तैयार होती है। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।